सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ पशुपति व्रत से भी बड़ा व्रत, जो कि पांच सोमवार से पांच सोमवार का व्रत होता है। सावन के पांच सोमवार को किया जाता है। इस बार सावन में पांच सोमवार आ रहे हैं, तो आप सावन के पांच सोमवार इस व्रत को अवश्य ही कीजिए। आपकी जो भी कामना है और जिस कामना से आप इस व्रत को करेंगे वो कामना अवश्य ही पूर्ण होगी। तो कैसे किया जाता है ये व्रत, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। और ऐसा कौन सा व्रत है जो पशुपतिनाथ जी से बड़ा है, पशुपतिनाथ के व्रत से भी बड़ा व्रत है, तो उसी का वर्णन आज के इस वीडियो में हम आपको करने वाले हैं। तो पांच पहले पर उससे पहले कुछ जानकारी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दीजिए। तो पांच सोमवार का ये व्रत है। यदि किसी व्रत में आप रजस्वला हैं तो आप उस दिन के व्रत को काउंट ना करें। जैसे आपने तीन व्रत कर लिए, चौथे व्रत में आप रजस्वला हैं, उसमें केवल व्रत रखें, क्योंकि आप पूजा कर नहीं पाएंगे तो इसलिए उस व्रत को काउंट ना करें, उस व्रत को ना गिनें। इसके साथ ही यदि आपको कहीं बाहर जाना पड़ रहा है किसी भी कारण से, तो आप उस समय के व्रत को छोड़ सकते हैं। जैसे कि किसी सोमवार आप घर नहीं हैं, व्रत नहीं कर सकते, तो उस समय के व्रत को, यानी कि पूजा नहीं करोगे तो उस व्रत को काउंट नहीं करना, लेकिन उस दिन आपको व्रत रखना जरूर है, इस बात का ध्यान रखना। और यदि दो व्रत एक दिन पड़ जाते हैं आपके, सोमवार के दिन ये व्रत किया जाता है, उसी दिन आपका कोई और व्रत होता है, तो आप उस दिन भी इस व्रत को नहीं कर सकते, अगले दिन इस व्रत को शिफ्ट करें, यानी कि अगले सोमवार को इस व्रत को शिफ्ट करें, क्योंकि वो आपका जो व्रत है वह आप कई वर्षों से या कई समय से कर रहे होंगे, जैसे कि प्रदोष का व्रत या फिर अष्टमी का व्रत। तो कोई अष्टमी का व्रत या प्रदोष का व्रत सोमवार के दिन पड़ जाता है तो आप उस व्रत को करें, इस व्रत को ना करें। तो अब हम आपको बताते हैं ये व्रत कौन सा है। तो पशुपतिनाथ जी के व्रत से बड़ा व्रत केवल एक ही व्रत है और वो है पशुपतिनाथ जी का ही व्रत। और इसी प्रकार जैसे महादेव से बड़ा कौन है, स्वयं महादेव ही होते हैं, उसी प्रकार पशुपतिनाथ जी के व्रत से भी बड़ा व्रत होता है पशुपतिनाथ का व्रत। तो ये पशुपतिनाथ का व्रत है, पांच सोमवार किया जाता है। यदि सावन के सोमवार या फिर सावन के फास्ट आप करते हुए आ रहे हैं तो सावन में इस व्रत को ना उठाएं। सावन के बाद अगला महीना जो आएगा उसमें इस व्रत को उठाएं। किसी भी सोमवार से इस व्रत को शुरू कर सकते हैं। पहले सोमवार स्नान आदि करके व्रत का संकल्प ले ले, अपने पितरों के सम्मुख में खड़े होकर, और संकल्प लेने के बाद में जो भगवान शंकर को पूजा आपको करनी है उस थाली को तैयार कर ले, उसमें पंचामृत रख ले, ना हो पंचामृत तो कोई बात नहीं, दूध।
और साथ में जल अभिषेक के लिए कलश रख ले, बेलपत्र रख ले, यदि धतूरा हो तो धतूरा रख ले और साथ में एक धूप बत्ती भी रख लीजिए, धतूरा रख लीजिए, धूप बत्ती रख लीजिए, धतूरे के पत्ते रख लीजिए, सफ़ेद आंकड़े के पुष्प या सफ़ेद आंकड़े के पत्ते रख सकते हैं आप, चंदन रख सकते हैं। इस प्रकार से आपकी पूरी थाली को सजाकर जो भी आपके पास में वस्तु मिल जाए, सफ़ेद पुष्प जो भी मिले आपको, उस सभी वस्तुओं को थाली में रखकर आपको शिव मंदिर में पहुँच जाना है सुबह सुबह। शिव मंदिर में जाकर सबसे पहले तो भगवान शंकर की आरती करनी है, बाबा से प्रार्थना करनी है। प्रार्थना करते हुए बोलना है कि हे भोलेनाथ, मुझे इस व्रत, मेरा इस व्रत को फलीभूत कराइए, मेरे इस व्रत को पूर्ण कराइए। जिस कामना से मैं ये व्रत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, उस कामना को पूर्ण करना प्रभु। और बाबा से प्रार्थना करते हुए बाबा की अच्छे से पूजन अभिषेक कीजिए, पूजा कीजिए। पूजा करने के बाद में जब आप अच्छे से पूजा कर ले, भगवान की आरती उतार ले, इसके बाद में आपको घर आ जाना है। घर आने के बाद में शाम के समय प्रदोष काल में आपको मीठे का प्रसाद बनाना है। अब इस व्रत में ऐसा नहीं होता कि जो प्रसाद आपने एक सोमवार बनाया है, पाँच सोमवार आपको वही प्रसाद बनाना है। जैसे कि जैसे कि सोलह सोमवार के व्रत में होता है कि आपने एक प्रसाद जो भी बनाया, उस प्रसाद को आपको लगातार सोलह सोमवार बनाना होगा, ऐसा नहीं है। इस व्रत में आपको केवल और केवल एक ही एक ही तरह का प्रसाद नहीं बनाना। आप चाहें तो अलग-अलग तरह का प्रसाद बना सकते हैं। किसी दिन हलवा, किसी दिन खीर और किसी दिन कोई और मीठे का प्रसाद जैसे बेसन का हलवा भी आप बना सकते हैं। शाम के समय पे जो आपकी थाली है पूजा की, उस थाली में केवल आपको छह दीपक आटे के हो या मिट्टी के हो, जो दीपक आप ले रहे हैं पहले व्रत में वही दीपक आप लेकर जाए और साथ में जो प्लेट आपने प्रसाद की रखी है वही रखनी है। इसके अलावा कोई अतिरिक्त वस्तु आपको नहीं रखनी है। शाम को जलाभिषेक भी नहीं करना, केवल जल से छींटा मारना है भगवान शंकर के शिवलिंग पे। अब शाम को आपको जाना है भगवान शंकर के मंदिर में। सबसे पहले तो जो यदि आप चंदन लगाना चाहते हैं शाम को छींटा मार के तो चंदन लगा दीजिए। बेलपत्र आपने सुबह का थाली में छोड़ रखा है कि शाम को समर्पित करूँगा या करूँगी, इस प्रकार से तो सुबह का जो बेलपत्र आपने थाली में छोड़ा हो या कोई पुष्प छोड़ा हो या धतूरा छोड़ा हो, उनको शाम के समय प्रदोष काल में समर्पित कर दीजिए। उसके बाद में आपको जो मीठे का प्रसाद है, जो प्लेट है, उसको शिव जी के सम्मुख में रखना है। शिव जी के सम्मुख में उस प्लेट को रखकर, प्लेट को शिव जी के सम्मुख में रखकर उस प्लेट में आपको प्रसाद के तीन हिस्से करने हैं। कितने हिस्से करने हैं? प्रसाद के कुल तीन हिस्से करने हैं और प्रसाद के तीन हिस्से कर कर उन प्रसाद के तीन हिस्सों को यहीं पर रख दीजिए। तो इस प्रकार से इस प्लेट में प्रसाद के तीन हिस्से हो जाएँगे और ये प्लेट यहीं रखे रहने दीजिए। अब आपको छह दीपक जो भी आपके पास में है वो थाली से नीचे उतारने हैं, शिव जी के सम्मुख में रखने हैं और इसमें से केवल पाँच दीप प्रज्वलित करने हैं।
अब यहाँ पर एक प्रश्न जो माताएं बहनें पूछती हैं कि भैया हमने गलती से छः के छः दीप प्रज्वलित कर दिए मंदिर में, तो हम क्या करें? उस दिन के व्रत को आप ना गिने, क्योंकि जो व्रत का नियम है यदि आपने उस प्रकार से व्रत नहीं किया है तो व्रत पूर्ण नहीं माना जाएगा और फिर आपको व्रत का फल प्राप्त नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखें। तो इसलिए यदि आप किसी व्रत में कोई गलती कर दे, कोई मिस्टेक कर दे या ऐसा कोई कार्य आप सोचे, जैसे कि कोई आपने मिठाई खा ली उस दिन पशुपतिनाथ जी के व्रत में या और कुछ खा लिया, तो उस दिन के व्रत को बाबा से क्षमा मांगते हुए कर तो लीजिए, लेकिन फिर उसको गिनिए मत, इस बात का ध्यान रखिए। ऐसे ही यदि आपके घर पे कोई फंक्शन है या आपको शाम के समय कहीं कहीं पर खाना खाने जाना है और आपको ये पहले से ही पता है कि आपको खाना खाने जाना है, तो इस बात का भी ध्यान रखिए कि उस दिन का व्रत ना करें, यानी कि उस दिन व्रत करें पर शाम की पूजा या शाम की पूजा ना करें, क्योंकि आप कहीं और खाना जाएंगे, खाना खाने जाएंगे, वहाँ खाना किस प्रकार का होगा इसकी ना तो आपको जानकारी है ना किसी और की जान किसी और को जानकारी होगी किस प्रकार से उस खाने का निर्माण किया गया होगा। इसलिए अपने घर का ही खाना खाएं, व्रत वाले दिन इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो इस प्रकार से छह दीप आपको निकाल के रख देने हैं। छह के छह दीप में से पांच दीप प्रज्वलित करने। पहला दीप प्रज्वलित करते ही मनोकामना बोलनी है, दूसरा दीप प्रज्वलित करते ही मनोकामना बोलनी है, तीसरा, चौथा और पांचवें दीप पर भी मनोकामना बोलनी है। और मनोकामना बोलते हुए बाबा से प्रार्थना करनी है, मेरे ये पांच व्रतों की पांच व्रत को पूर्ण कराना, जो भी मेरी कामना है उस कामना को पूर्ण करना। इसके बाद में आपको छठवें दीपक को और प्रसाद के तीन हिस्सों में से दो हिस्सों को शिव जी के सामने रखकर ही एक हिस्से को उठाकर अपने साथ में रख लेना है, दो हिस्से मंदिर में ही छोड़ देने हैं। छठवें दीपक को उठा लेना है, उसको प्रज्वलित नहीं करना है। फिर आपको आपके घर में घर के लिए प्रवेश करना है, यानी कि आपको घर की तरफ जाना है। जब आप घर में प्रवेश करें तो प्रवेश करते समय जो आपके घर का मुख्य द्वार है उसमें प्रवेश करते समय, प्रवेश करने से पहले जो सीधा हाथ पड़ता है आपका, उस पर आपको छठवें नंबर का दीपक प्रज्वलित करना है, आपकी कामना बोलते हुए, और इसके बाद में घर में प्रवेश कर जाना है। अब यहाँ पर एक प्रश्न आता है, वो ये जो कि कई बार पूछा गया है, ये कि हम नीचे नहीं रहते, हम ऊपर के फ्लोर में रहते हैं, तो हम कैसे ये दीप प्रज्वलित करें मेन डोर पर, नीचे कोई और रहता है। तो फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए जो आपके घर की तरफ, आपके घर के जाने के लिए जो सीढ़ियाँ हैं, उस सीढ़ी के मुख्य द्वार, उस सीढ़ी के सीधे हाथ पर आप ये छठवें नंबर का दीप प्रज्वलित कर सकते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है यहाँ पर ये दीप नहीं प्रज्वलित होगा या फिर कोई समस्या है, दीपक बुझ जाएगा या कोई गलती से इसमें लात मार देगा, तो आपको क्या करना है, जब सीढ़ियों से आप ऊपर चढ़े तो जो आपका फर्स्ट फ्लोर है।
उस फ्लोर में जिस भी कमरे में जो पहला कमरा है या जिस भी कमरे में आप रहते हैं, उस कमरे के द्वार पर आप ये दीप प्रज्वलित कर सकते हैं। यही कार्य उन व्यक्तियों के लिए भी है जिनके ऊपर तो घर है और नीचे शॉप बना रखी है उन्होंने कई सारी, तो नीचे शॉप पर वो दीप प्रज्वलित नहीं कर सकते, तो उनके लिए भी यही है, जो सीढ़ियाँ हैं उस सीढ़ी के या तो राइट हैंड पर आप दीप प्रज्वलित करें या फिर जब आप ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे जिस कमरे में रहते हैं उस कमरे के राइट हैंड हाथ पर आपको ये दीप प्रज्वलित कर देना है। इसके बाद में आपको दूसरा व्रत करना है, तीसरा व्रत करना है, चौथा व्रत करना है और पांचवा व्रत करना है। एक बात मैं आपको फिर से बता दूं, यदि सावन के व्रत और सावन आप करते हुए आ रहे हैं तो सावन में इस व्रत को मत उठाना, यदि पहले से करते हुए आ रहे हो। और यदि आप सावन के व्रत नहीं करते हो, सावन सोमवार भी नहीं करते हो, तो आप फिर सावन में ये सारे व्रत कर सकते हो जो जो मैंने आपको तिथि बताई है। इसके बाद में पांचवें और अंतिम व्रत में भी आपको इसी प्रकार से पूजा करनी है। जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाए, इसके बाद आपको सबसे पहले तो 108 वस्तुएं समर्पित करनी है, एक एक कर कर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम के जाप से। इसके बाद में जब 108 वस्तुएं समर्पित कर दे तो एक श्रीफल जिसके ऊपर 7 बार मूली का धागा लपेटकर शिवलिंग को स्पर्श कराकर शिव जी के सम्मुख में उस श्रीफल को रख दीजिए। इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। पाँच पाँच इस प्रकार से आपको इस व्रत का उद्यापन करना है। थोड़ा सा सीधा निकाल कर भी शिव जी के सम्मुख में रख दीजिए, जिसमें सीधे में आटे, चावल, दाल, नमक, मिर्ची होता है। ये सारी वस्तुएं यानी कि एक ही थैली में किसी पात्र में शिव जी के सम्मुख में रख दीजिए, जिसको हम सीधा कहते हैं। सीधा आपके यहाँ किस प्रकार का होता है आप उसी प्रकार का रखें। पांचवा व्रत पूर्ण हो जाएगा। इसी प्रकार से आपका उद्यापन समाप्त हो जाएगा। व्रत में एक टाइम फलाहार करें और एक टाइम भोजन करें। जो व्रत का एक हिस्सा आप घर लेकर आए हैं उसमें से किसी को प्रसाद नहीं देना है, फिर चाहे कोई कितना ही क्यों ना कहे, उस प्रसाद को व्रत वाले व्यक्ति को ही सेवन करना है। व्रत वाले व्यक्ति को जब प्रसाद खाए तो खाना खाने से थोड़ी देर पहले, यानी कि जब आप खाना खाने के लिए बैठे तब आपको प्रसाद ग्रहण करना है और उसके बाद में खाना खा लेना है। खाने में ऐसा कोई नियम नहीं बताया है जिसमें कि आपको नमक का खाना नहीं खाना या मीठा ही खाना खाना है। इसमें खाना आप वो खाइए जो आपके घर पर बनता है, जो आपके घर में निर्माण होता है। एक बात जो प्रश्न पूछते हैं लोग कि नॉनवेज हम इसमें खा सकते हैं, तो सोमवार से एक दिन पहले और एक दिन बाद में आप तामसिक भोजन ग्रहण ना करें। कोशिश कर कोशिश करें कि आप पांचों व्रत में या पांचों व्रत जब हो रहे हैं आपके एक महीना या डेढ़ महीना या दो महीना, जितने भी समय लग रहा है उसमें आप नॉनवेज का सेवन ना करें। पर यदि ऐसा नहीं है पॉसिबल तो सोमवार से एक दिन पहले और सोमवार के एक दिन बाद नॉनवेज यानी कि तामसिक भोजन ना ग्रहण करें। इस बात का ध्यान रखें। एक और बात, यदि पहली बार में व्रत सफल ना हो तो आप दूसरी बार व्रत करें। इसके साथ ही इसके साथ ही आपको क्या करना है, दूसरी बार व्रत सफल करना है। अब इसी के साथ में मैं आपको तीन उपाय और बताने वाला हूँ। ये तीन उपाय जो सावन के महीने में यदि आप करते हो तो आपकी निश्चित रूप से कामना पूर्ण होगी। वो तीन उपाय कौन से हैं इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे। एक और बात, यदि पशुपति व्रत आप फिर से करना शुरू करना चाहते हैं, फिर से प्रारंभ करना चाहते हैं, तो पशुपति व्रतों में कम से कम एक महीना या फिर तीन महीने का अंतराल यानी कि गैप जरूर रखें। जैसे आपके पांच व्रत पूर्ण हो गए हैं, इसके बाद में आप एक महीना रुके, उसके बाद फिर से पशुपति व्रत शुरू करें। यदि ज़्यादा समय के लिए रुक सकते हैं तो तीन महीने के लिए रुक जाए। अब आपको कौन सा उपाय करना है, जब आपका पशुपतिनाथ जी का दूसरा व्रत तो इसके जस्ट बाद आपको ये उपाय करना है। क्या करना है, अधिकतर माताओं बहनों ने इसी प्रकार से उपाय किया है। आप भी यदि उपाय करोगे तो निश्चित रूप से ये मैं कह रहा हूँ आपको पुत्र प्राप्ति, दूसरी संतान और संतान प्राप्ति होगी। जैसे आपका पशुपतिनाथ जी का दूसरा व्रत हो, दूसरा व्रत हो जाए सोमवार के दिन आप सफेद आंकड़े की जड़ को लेकर आए, पति और पत्नी दोनों जाकर, और इसके बाद में सफेद आंकड़े की जड़ को लाकर यदि आपका रजस्वला धर्म आता है तो सातवें दिन उस जड़ को बांधे, शिवलिंग पे से 21 बार घुमाते हुए तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए लाल धागे में लाल कपड़े में लपेटकर उस जड़ को अपनी कमर में माताएं बहनें बांध ले। इक्कीस बार तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए और 21 बार उस जड़ को शिवलिंग पे से घुमाते हुए, इस प्रकार से यह आपको करना है दूसरा उपाय। और यदि ऐसा होता है कि आपको रजस्वला नहीं आता है तो फिर आप सोमवार का दिन या फिर जिस दिन आपका पशुपतिनाथ जी का व्रत हो उस दिन या फिर प्रदोष के दिन उस जड़ को बांध सकते हैं। इसके बाद में आपको दूसरा ये हो गया दूसरा उपाय। तीसरा उपाय है जो पीपल के पत्ते वाला उपाय है। प्रतिदिन एक पीपल का पत्ता भगवान अवधूतेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कीजिए और उस पीपल के पत्ते को गाय के दूध में उबालकर रात्रि को सोते समय पति और पत्नी दोनों उस दूध का सेवन करें। इस प्रकार से आपको ये दूसरा उपाय करना है। व्रत वाले दिन पीपल के पत्ते का दूध ना पिए, बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी एक महीने तक पीपल के पत्ते का दूध पीना है। ऐसा जरूरी नहीं है कि ये आपको पीपल के पत्ते वाला उपाय करना ही है। यदि आपके यहाँ पीपल के पत्ते नहीं मिल पाते हैं तो आप इस उपाय को ना करें। इसके बाद में बाबा की इच्छा होगी तो वह सफेद आंकड़े की जड़ और पशुपतिनाथ जी के व्रत से ही आपके मनोकामना को पूर्ण कर देगा। तो ये तीसरा हो गया। चौथा उपाय, जैसे आप व्रत शुरू करें तो यदि आपने सावन में व्रत शुरू करा है तो दो कलश जल वाला उपाय करें। प्रतिदिन दो कलश जल भगवान शंकर के मंदिर में लेकर जाएं। दो कलश जल अपने घर से भर कर लेके जाएं। दोनों कलशों से एक साथ आपको जल समर्पित कर देना है। शिव जी के ऊपर एक धार बनाते हुए एक नाम लेना है तुमरुकेश्वर महादेव और एक नाम लेना है आपको grishneshwarMahadev। एक grishneshwarMahadev और एक तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से दोनों कलशों से जल एक साथ समर्पित करना है और उस जल का आपको सेवन करना है। ये हो गया चौथा उपाय। पांचवा और अंतिम उपाय, अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा है तो वीडियो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो पांचवा और अंतिम उपाय, एक बेलपत्र सावन में भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित करें, तुमरुकेश्वर महादेव और grishneshwarMahadev के नाम से, और इसके बाद में आपको वो बेलपत्र शिव जी के सम्मुख में ही खाना है। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके पति भी इस उपाय में आपका साथ दे रहे हैं तो दो बेलपत्र समर्पित करें, एक बेलपत्र आप खा लें और एक बेलपत्र अपने पति को खिलाएं। इस प्रकार से सावन में इस व्रत को करें। जिस प्रकार महादेव से बड़े स्वयं महादेव है और पशुपतिनाथ जी से बड़ा व्रत केवल पशुपतिनाथ जी का ही है। तो कीजिए इन उपायों को, इस व्रत को, बाबा आपकी मनोकामना पूर्ण करेगा। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय।